Hello, good morning to all. आज के इस वीडियो में अपन जानेंगे बेसिक ऑफ ecg, यानी ecg के बारे में थोड़ा आइडिया लेंगे। तो ecg क्या है? ecg एक सिंपल और नॉन इन्वेजिव टेस्ट है जिसमें पेशेंट के अपने लिम्स पे और चेस्ट पे कुछ इलेक्ट्रोड अटैच करते हैं और इलेक्ट्रोड के थ्रू अपन एक ecg मशीन रहती है जिसमें इसकी रिकॉर्डिंग होती है और ecg मशीन से एक पेपर निकलता है जिस पे हार्ट की जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है वो रिकॉर्ड होती है और फिर उनको अपन एनालिसिस करके हार्ट के बारे में जानते हैं कि अपनी हार्ट रेट कितना है, अपनी रिदम कैसी चल रही है, नॉर्मल रिदम है या कोई इरेगुलर रिदम तो नहीं है, अपने हार्ट की पोजीशन क्या है, यानी नॉर्मल लेफ्ट साइड में है या डेक्स्ट्रोकार्डिया तो नहीं है, या कोई चैम्बर हार्ट की जो मसल्स हैं उनकी थिकनेस क्या है, चैम्बर हाइपरट्रोफी तो नहीं है, या कोई जो कि ब्लड सप्लाई हार्ट में प्रॉपर नहीं हो रही है जैसे मायोकार्डियल इस्कीमिया है या इन्फार्क्शन है या हार्ट अटैक के कोई साइन तो नहीं है ecg में, और कोई इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस जैसे पोटेशियम और कैल्शियम कम या ज़्यादा हो जाते हैं तो उनके कारण भी कई चेंजेस आ जाते हैं। और ड्रग्स यदि कुछ ले रहे हैं अपन जैसे डिजिटेलिस वगैरह लेते हैं तो ecg में कुछ चेंज आते रहते हैं तो वो अपन पहचान सकते हैं कि डिजिटेलिस की टॉक्सिसिटी वगैरह तो नहीं हो गई है, या किसी को पेसमेकर लगाया हुआ है तो पेसमेकर का ecg देख के पता लगा सकते हैं कि पेसमेकर नॉर्मल काम कर रहा है या कुछ उसमें गड़बड़ है। तो ये सारी चीज़ें अपन ecg से पता कर सकते हैं। तो ecg रिकॉर्ड करने के लिए क्या रहता है कि जैसे ही अपने हार्ट की इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी स्टार्ट होती है तो उसको डीपोलराइजेशन बोलते हैं। डीपोलराइजेशन का मतलब हुआ कि जैसे अपनी रेस्टिंग स्टेज में सेल रहती है उसके जो बाहर की तरफ पॉजिटिव आयंस रहते हैं और अंदर की तरफ वो सेल रहती है नेगेटिव आयंस, तो ये अपनी रेस्टिंग स्टेज में रहती है, जिसको जैसे ही फिर इलेक्ट्रिकल करंट स्टार्ट होएगा तो इसमें आयन का चेंज हो जाएगा। जैसे पॉजिटिव आयन सेल के अंदर आएंगे और जब अंदर आएंगे तो अंदर पॉजिटिव चार्ज इसमें ज़्यादा हो जाएगा और बाहर रहेगा इसमें नेगेटिव चार्ज, तो इसको अपन डीपोलराइजेशन बोलते हैं। डीपोलराइजेशन इलेक्ट्रिकल फिनोमिना है और डीपोलराइजेशन के बाद में उसमें जैसे मैकेनिकल, अ, अ, फंक्शन हार्ट का चालू हो जाता है तो उसको अपन बोलते हैं वेंट्रिकल सिस्टोल। तो जैसे ही वेंट्रिकल सिस्टोल होएगा, हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन होएगा, तो वो सारे ब्लड को पंप आउट करेगा एट्रियल ट्री में, आर्टेरियल ट्री में चला जाएगा, जो अपना एरोटा रहता है उसके थ्रू पूरी बॉडी में सर्कुलेट हो जाएगा। और एक बार जैसे डीपोलराइजेशन कंप्लीट हो गया उसके बाद में रिपोलराइजेशन चालू होता है। तो रिपोलराइजेशन में क्या होएगा, जो डीपोलराइज सेल है वो वापस अपनी रेस्टिंग स्टेज में चली जाती है, तो उसको अपन बोलते हैं रिपोलराइजेशन, जिसमें सेल के बाहर पॉजिटिव आयन और अंदर नेगेटिव आयन हो जाएगा। तो रिपोलराइजेशन का मतलब हो गया रिलैक्सेशन। इसमें वेंट्रिकल डायस्टोल होएगा, मतलब वेंट्रिकल अपनी अब रिलैक्स होएगी और उसमें वेंट्रिकल में ब्लड आएगा, वापस वेंट्रिकल फिलिंग हो रहेगी। इलेक्ट्रिकल इम्पल्स आने के लिए हार्ट में प्रॉपर अपना एक कंडक्शन सिस्टम है और वो हार्ट का सिस्टम अपने आप एक वर्क करता है, उसको किसी दूसरे की हेल्प की ज़रूरत नहीं रहती है। तो हार्ट का कंडक्शन सिस्टम रहने के, हार्ट का जो कंडक्शन सिस्टम है वो कुछ स्पेशलाइज टिश्यू से बना रहता है। तो जिसमें अपन बात करते हैं, सबसे पहले उसमें रहता है एस ए नोड। तो एस ए नोड रहता है यानी साइनो एट्रियल नोड, जो हार्ट का ऊपर का चैम्बर है जिसको एट्रिया बोलते हैं। तो राइट एट्रियम में अपर की साइड में एस ए नोड रहता है और एस ए नोड की जो कैपेसिटी रहती है ये सिक्सटी से लेके हंड्रेड बीट पर मिनट फायर कर सकता है। इसको अपन हार्ट का पेस मेकर ही बोलते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो ये बीट है ये जनरेट करता है और इसके कंट्रोल में नीचे आगे की तरफ पूरी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है, तो इसको हार्ट का पेस मेकर बोलते हैं। ऐसे नोड से जैसे इम्पल्स निकलती है वो इम्पल्स यहाँ पे जाएगी, नीचे एक एवी नोड रहता है और एट्रिया में जाएगी, एट्रिया लेफ्ट एट्रियम में जाएगी, इधर एट्रिया को स्टिमुलेट करेगी, तो इन सबको ये स्टिमुलेट करेगी। फिर जैसे इम्पल्स नीचे जाएगी, यहाँ पे जो इंटर एट्रियल सेप्टम है इसके पास में नीचे यहाँ पे अपना एवी नोड रहता है, तो एवी नोड में इम्पल्स आ जाएगी। एवी नोड है, इसको बैकअप पेसमेकर भी बोलते हैं, क्योंकि ये forty to sixty beat generate कर सकते हैं। यदि अपना एस ए नोड काम नहीं कर रहा प्रॉपर तो ये बैकअप नोड की तरह काम करेगा। फिर एवी नोड से नीचे अपना निकलता है हिस बंडल, जो हिस बंडल ये है, और हिस बंडल से फिर आगे ये डिवाइड हो जाता है राइट बंडल ब्रांच में और लेफ्ट बंडल ब्रांच में। और फिर इन बंडल ब्रांच से फिर यहाँ पे निकलते हैं परकंजिया फाइबर्स, जो कि हार्ट के मायोकार्डियम को सप्लाई करते हैं। परकंजिया फाइबर्स, परकंजिया फाइबर्स या वेंट्रिकुलर सेल्स रहती हैं, उनकी भी कैपेसिटी रहती है कि बीस से चालीस बीट वो पर मिनट जनरेट कर सकती हैं। जैसे अपन देखते हैं सी एच बी में कंप्लीट हार्ट ब्लॉक में क्या रहता है, एट्रिया अपना अलग कॉन्टेक्ट करता रहता है और जो वेंट्रिकल है वो अपनी बीस से चालीस की बीट पे अलग कॉन्टेक्ट करती रहती है। तो इस तरह अपना कंडक्शन सिस्टम बना हुआ है हार्ट का, और उससे इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जनरेट होती रहती है, ऊपर से वो आती है और पूरे हार्ट को अपना डिपोलराइजेशन कर देती है और हार्ट अपना प्रॉपर वर्क करता रहता है। अब अपने को ईसीजी रिकॉर्ड करनी है, तो ईसीजी रिकॉर्ड करने के लिए अपने को ecg के लिए दस इलेक्ट्रोड चाहिए रहते हैं, यानी अपने ट्वेल्व लीड ecg लेते हैं तो जो ट्वेल्व लीड ecg रहती है उसमें टोटल टेन इलेक्ट्रोड से अपना काम हो जाता है। यानी टेन इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोड होते हैं इसमें टोटल, जिसमें चार अपन लिम्ब पे लगाते हैं, चार लिम्ब इलेक्ट्रोड होते हैं और छः अपन लगाते हैं चेस्ट पे, छः चेस्ट इलेक्ट्रोड होते हैं, तो टोटल दस इलेक्ट्रोड होते हैं इसमें। और जो लीड होती हैं, जो ट्वेल्व लीड ecg लेते हैं अपन, जिसमें तीन बाईपोलर लीड रहती हैं वन टू थ्री, और जो सिक्स और थ्री नाइन लीड नाइन रहती हैं वो यूनिपोलर लीड रहती हैं। यूनिपोलर का मतलब उसमें एक पॉजिटिव पोल रहता है और उसका जो नेगेटिव पोल है वो दूसरी लीड के कॉम्बिनेशन से बनता है। इसके बाद में अपन जैसे लीड की अब रिकॉर्डिंग करेंगे तो जो लिम्ब लीड है, जैसे फर्स्ट लीड है अपनी, तो फर्स्ट लीड जिसका पॉजिटिव पोल है वो होएगा लेफ्ट में और नेगेटिव पोल रहेगा राइट हैंड पे, ठीक है। उसके बाद में जो सेकंड लीड है उसका पॉजिटिव पोल रहेगा लेफ्ट लिम्ब पे और नेगेटिव रहेगा राइट आर्म पे, तो ये अपनी सेकंड लीड हो गई, ये अपनी फर्स्ट लीड हो गई। और उसके बाद में जो थर्ड लीड रहती है उसका पॉजिटिव पोल रहता है लेफ्ट लिम्ब पे और नेगेटिव रहता है लेफ्ट आर्म पे, तो इस तरह से अपनी ये इधर थर्ड लीड आ जाती है। तो इस तरह अपनी तीनों लिम्ब लीड आ जाती हैं। तो इसमें लिम्ब लीड में आ, क्या रहता है कि जैसे इलेक्ट्रोड हैं तो यदि ये कलर्ड सिस्टम को अपन याद रख के भी कर सकते हैं। यदि अपन क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे तो यहाँ से अपन कर सकते हैं ride your green bike. Ride your green bike का मतलब राइड योर ग्रीन बाइक मतलब रेड, येलो, ग्रीन और ब्लैक कलर। तो राइड योर ग्रीन बाइक के नाम से भी इसको याद रख सकते हैं। इसके बाद में अपन जैसे जो तीन ऑगमेंटेड लीड रहती हैं वो जैसे अपना ये हार्ट हो गया और ये हार्ट का सेंटर है, इससे जो राइट आर्म पे है तो ये अपनी हो जाएगी ए वी आर और लेफ्ट आर्म पे ये हो जाएगी अपनी ए वी एल और लेफ्ट लोअर लिम्ब पे हो जाएगी ए वी एफ, ठीक है, पुट। तो ये तीनों इलेक्ट्रोड, तीनों लीड अपनी इस तरह आ जाती हैं। अब यदि अपन इन छहों लीड को कंबाइन कर देते हैं तो इसमें अपन देखते हैं कि फर्स्ट लीड ये हो गई अपनी, ठीक, सेकंड ये हो गई, थर्ड ये हो गई, तो तीन तो ये अपनी बाइपोलर लीड हो गई और तीन यूनिपोलर लीड हैं जिसमें A V R, A V L और ए वी एफ ये हो गई। तो ये अपने जो भी लिम्ब लीड है ये अपने फ्रंटल प्लेन को बताती हैं, ठीक है। ये अपने फ्रंटल प्लेन की लीड हो गई। अब इनमें क्या रहता है, जैसे ये सेंटर में अपना हार्ट है और हार्ट की ये इंफीरियर सरफेस है, ठीक है, ये इधर लेटरल सरफेस होती है। तो इसमें two third A V F, two third A V F हैं, वो तीनों इंफीरियर सरफेस को बताती हैं। यदि इनमें कोई चेंज होएगा तो वो इंफीरियर लीड में आएगा। तो यदि कोई एम आई है तो इंफीरियर वाल एम आई उसको बोल सकते हैं। इसी तरह यदि फर्स्ट और ए वी एल में कोई चेंज आएगा तो वो होएगा अपना लेटरल वाल, तो उसको लेटरल वाल बोलते हैं। ए वी आर वैसे कोई उसका ईसीजी में कहीं पे आ, कुछ पता नहीं, शो नहीं होएगा, वैसे वो सेंट्रल ऑफ केविटी, हार्ट की जो केविटी है उसको इंडिकेट करती है। इसके बाद में अपन लेते हैं लिम्ब लीड के बाद में पेरिकार्डियल लीड। तो पेरिकार्डियल लीड के लिए क्या है, सबसे पहले अपने को पोजीशन सही रखना है कि कहाँ पे लीड अपने को लगाना है। तो जैसे अपना ये स्टर्नल, यहाँ पे अपना सुप्रा स्टर्नल नोच रहता है, इसके जस्ट नीचे मेनुब्रियम रहता है। मेनुब्रियम से अपन नीचे और आएंगे तो यहाँ पे अपने को बोनी रिज फील होएगा, जिसको अपन स्टर्नल एंगल बोलते हैं। तो स्टर्नल एंगल के जो लेटरल में रिब अटैच है उसको सेकंड रिब बोलते हैं। सेकंड रिब के जस्ट नीचे सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस रहेगा। फिर उसके जस्ट अपन नीचे काउंट करते जाएंगे, थर्ड स्पेस, फोर्थ स्पेस, और फोर्थ स्पेस में अपन जो राइट ऑफ स्टर्नम पे वी वन लगाएंगे और लेफ्ट पे वी टू लगाएंगे, ठीक है। और फिर वी फोर के लिए अपने को क्या करना है, ये अपने मिड क्लेविकल लाइन में लगाएंगे। वी फाइव अपनी एंटीरियर एक्सिलरी लाइन, वी सिक्स अपनी मिड एक्सिलरी लाइन, लेकिन ये इस तीनों के तीनों फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में लगेगी, ठीक है। और जो वी थ्री रहती है अपनी, वो वी टू और वी फोर के बीच में आ जाएगी। तो इस तरह अपन देखते हैं कि जो चेस्ट इलेक्ट्रोड हैं अपने, तो इनमें जैसे वी वन आ गई fourth intercostal space right of sternum, V two अपनी आ जाएगी फोर्थ इंटरकोस्टल पर left of sternum, V three between the V two in four, V five अपनी fifth intercostal space left mid clavicular line, और वी फाइव आ जाएगी अपनी जो कि एट सेम लेवल यानी फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पर एंटीरियर एक्सिलरी लाइन, और वी सिक्स आ जाएगी अपनी मिड एक्सिलरी लाइन में, ठीक है। तो इसमें जो वी वन वी टू है वो सेप्टम को इंडिकेट करती हैं, वी थ्री फोर एंटीरियर लाइन को, और वी फाइव और सिक्स लेटरल वाल को इंडिकेट करती हैं। चेस्ट इलेक्ट्रोड के बाद में अब कई बार जैसे ये रहता है कि अपने को जैसे एक्स्ट्रा लीड भी लेनी राइट साइड लीड लेनी पड़ती है। यदि इन्फीरियर वाल एम आई हो और अपन सस्पेक्ट कर रहे हो आर वी एम आई यानी राइट वेंट्रिकल इन्वॉल्वमेंट हो, तो फिर अपन उसमें राइट साइडेड ईसीजी लेना पड़ेगा। तो उसके लिए अपने को क्या करना है, जो वी वन और वी टू अपनी लीड रहती है उनकी पोजीशन को अपने को चेंज करना रहता है। तो इसमें जैसे जहाँ वी टू है वहाँ पर वी वन आर आ जाएगा और वी टू आर आ जाएगा वी वन की जगह, बाकी सेम ऐसे रहेगा जैसे लेफ्ट में लेते हैं, ठीक है।
और यदि कई बार जैसे पोस्टीरियर वाल एम आई है तो उसके लिए अपने को पोस्टीरियर लीड लेनी रहती है। तो पोस्टीरियर लीड के लिए अपने को V seven, V eight, V nine तीन लीड एक्स्ट्रा लेनी है। तो वी सेवन अपन लेते हैं पोस्टीरियर एक्सिल लाइन पे, वी एट लेंगे अपन जो स्केपुलर लाइन पे, जो स्केपुला का टिप है उस पर, और वी नाइन अपन ले लेंगे पैरास्पाइनल रीजन में। ठीक है, इस तरह ही अपनी पोस्टीरियर लीड भी आ जाएंगी। अब अपन सारी लीड्स को कंबाइन कर देते हैं, एंटीरियर जो लिम्ब लीड है और चेस्ट लीड है। तो जो लिम्ब लीड है वो अपने को फ्रंटल प्लेन का बताती हैं और जो ये चेस्ट लीड है वो अपने को हॉरिजॉन्टल में प्लेन का बताती हैं। ठीक है, अब सारी को अपने जोड़ दिया। अब ये अपना हार्ट है, ये इसका इंफीरियर एरिया हार्ट का, ये इसका लेटरल एरिया है, ये सुपीरियर एरिया है, ये राइट लेटरल हो गया। तो इसमें अपन देखते हैं जैसे टू थर्ड ए वी एफ, तो ये तो हो गया इंफीरियर वाला, जैसे अपन पहले डिस्कस कर लिया था। और इसमें जैसे वी वन और वी टू हैं वो सेप्टल एरिया है, वी थ्री और वी फोर एंटीरियर है, वी फाइव और वी सिक्स लेटरल में आ जाती हैं। तो वी फाइव सिक्स और फर्स्ट और ए वी एल, ये सारी फर्स्ट और ए वी एल और वी फाइव सिक्स ये होगी लेटरल, और वी वन और वी टू हो गया सेप्टल एरिया। ठीक है, और वी थ्री वी फोर हो जाएगा इनका एंटीरियर वाल। तो इन एरिया में चेंज होएंगे तो उसी हिसाब से अपन जैसे एम आई को डायग्नोस्ट करना है तो हो जाएगा, जैसे इंफीरियर लीड में है तो इंफीरियर वाला एम आई, एंटीरियर लीड में है तो एंटीरियर वाला एम आई। और यदि वी वन से लेके वी सिक्स में सब में एस टी एलिवेशन आ रहा है तो उसको बोल देते हैं एक्सटेंसिव एंटीरियर वाल एम आई। ठीक है, अब अपने क्या लीड लगा दी, सब ईसीजी भी ले लिया, अब अपना पेपर है वो प्रिंटिंग आ गया तो अब उसको पढ़ना रहता है। तो उसके लिए अपने को क्या करना है, ईसीजी के पेपर के बारे में जानना है। तो ईसीजी का पेपर जानने के लिए अपने क्या करते हैं, जो नॉर्मली अपन ईसीजी लेते हैं उसमें पेपर की स्पीड रहती है पच्चीस मिलीमीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो ईसीजी का जो पेपर होता है उसमें जो एक बड़ा बॉक्स रहता है और एक छोटे बॉक्स रहते हैं। छोटे बॉक्स रहते हैं जो वन एम एम के रहते हैं, यानी इनका एक एम एम की साइज़ रहती है। और इनका जो टाइम की बात करें तो वो जीरो पॉइंट फोर सेकेंड का टाइम रहता है। टाइम इनका ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस में आएगा और जो इनकी डिस्टेंस है वो वर्टिकल एक्सिस में इसे मेजर करते हैं। ठीक है, तो ये छोटा वाला वन एम एम का है, इसका टाइम पॉइंट फोर है, पॉइंट जीरो फोर सेकेंड का है। और यदि ये बड़ा बॉक्स की बात करें तो ये फाइव एम एम का हो गया और इसका टाइम हो गया पॉइंट ट्वेंटी सेकेंड। ये ध्यान रखना अपने को। ठीक है, तो ये टाइम आया कहाँ से, तो ये टाइम कहाँ से आएगा, क्योंकि अपने को पता है पच्चीस मिलीमीटर अपन यदि चलते हैं एक सेकेंड में तो एक मिलीमीटर में अपने को कितना टाइम चाहिए, एक बट्टा पच्चीस। तो एक बट्टा पच्चीस को डिवाइड करोगे तो आ जाएगा पॉइंट जीरो फोर। तो इस तरह अपन ये टाइम निकालते हैं इसका।
ठीक है, तो ये ईसीजी का पेपर हो गया अपना। ईसीजी के पेपर के बाद में अब जो अपना ईसीजी का wave फॉर्म वगैरह बनती हैं उनके बारे में कुछ टर्म है जो अपने को मालूम होना चाहिए किसको क्या बोलते हैं। जैसे एक है wave. Wave का क्या मतलब होता है? Wave का मतलब जो भी अपनी बेस लाइन है उससे यदि ऊपर और नीचे कोई भी डिफ्लेक्शन है तो उसको अपन wave बोलते हैं। जो बेस लाइन या आइसो इलेक्ट्रिक लाइन है उसके ऊपर या नीचे जो भी डिफ्लेक्शन है उसको अपन wave बोलते हैं। उसके बाद में है कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या होता है? सीवरल wave, यानी एक से ज़्यादा wave हो तो कॉम्प्लेक्स बोल देते हैं। जैसे क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स बोलते हैं अपन, क्योंकि इसमें क्यू आर एस तीन wave आ गई, ठीक है। इसके बाद में रहता है segment. Segment का मतलब क्या रहता है? A straight line between the wave और कॉम्प्लेक्स। जो wave और कॉम्प्लेक्स के बीच के स्ट्रेट लाइन रहता है, जैसे पी आर segment है या एस टी segment है, तो ये स्ट्रेट लाइन है जो wave या कॉम्प्लेक्स के बीच की रहती है उसको segment बोलते हैं। और interval का मतलब होता है जिसमें segment भी आ जाएगा और wave दोनों को इन्वॉल्व करते हैं। जैसे पी आर interval है तो उसमें पी wave भी आ रही है और पी आर segment आ रहा है। और जैसे क्यू टी interval है जिसमें क्यू आर एस आ रहा है, टी wave आ रही है और एस टी segment आ रहा है। तो interval होती है जिसमें segment और wave दोनों आते हैं। अब अपन थोड़ा ईसीजी की जो इंडिविजुअल वेव्स और segment उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ बात करते हैं अपन पी wave की। तो पी wave क्या है? फर्स्ट पॉजिटिव डिफ्लेक्शन है ईसीजी में, और ये आर्ट एट्रियल डिपोलराइजेशन को इंडिकेट करता है। यानी जैसे ही ऐसे नोड से इम्पल्स निकलेगी वो एट्रिया का मसल्स को और इनको स्टिमुलेट करेगी तो एट्रियल डिपोलराइजेशन होगा। तो ईसीजी में एट्रियल डिपोलराइजेशन आएगा एज ए पी wave की फॉर्म में, ठीक है। तो बेस्ट ये दिखती है अपने को लीड टू में, और इसका जो नॉर्मल ड्यूरेशन रहता है वो 120 मिली सेकेंड या तीन स्मॉल स्क्वायर रहेगा। जैसे अपन ने नीचे दिखा रखा है वन टू थ्री तीन स्मॉल स्क्वायर से कम का टाइम इसका रहेगा। और जो एम्पलीट्यूड रहता है उसका, ये एम्पलीट्यूड भी इसका टू एंड हाफ बॉक्स से कम ही रहना चाहिए नॉर्मली, इसका इतना रहता है, ठीक है। तो ये हो गया अपना पी wave. पी wave के बाद में आता है पी आर interval. तो पी आर interval का मतलब हुआ जो पी wave से स्टार्ट से लेके start of Q R S तक, तो पी wave से लेके start of Q R S को पी आर interval बोलते हैं। और ये अपने को जो कंडक्शन होता है ए वी नोड के थ्रू उसके बारे में टाइम बताती है। यानी जो एट्रियल डीपोलराइजेशन से लेके वेंट्रिकल डीपोलराइजेशन के बीच का जो टाइम है वो इसमें अपने को पी आर interval में पता चलेगा, ठीक है। नॉर्मली पी आर interval 120 से 200 मिली सेकेंड की रहती है, मतलब तीन से पाँच छोटे बॉक्स के बराबर इसका टाइम रहता है। और यदि इसका टाइम ज़्यादा है, यदि 200 से ज़्यादा आ रहा है, इसका मतलब कंडक्शन स्लो हो रहा है, तो कुछ हार्ट ब्लॉक है। और यदि इसका टाइम 120 से कम है पहले ही है, इसका मतलब प्री एक्साइटेशन हो गया, यानी जो ऊपर के चैम्बर जो एट्रियल चैम्बर है और नीचे वेंट्रिकल है, एंट्रिकल है, तो इसमें मतलब कुछ डायरेक्ट कनेक्शन हो गया है जिसको अपन प्री एक्साइटेशन बोलते हैं, एसेसरी पाथवे बोलते हैं, तो उसके कारण पी आर interval शॉर्ट आ रही है।
पी आर interval के बाद में अपन बात करते हैं क्यू wave की। तो जो क्यू wave है ये नेगेटिव डिफ्लेक्शन है बिफोर the R wave, ठीक है। और ये रिप्रेजेंट करती है जो नॉर्मल जो अपना इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम रहता है, ये जैसे अपना wave यहाँ से आई ऐसे नोड ए वी नोड और फिर यहाँ है, तो जो सेप्टम नॉर्मल जो अपना एक्टिवेट होता है वो मतलब लेफ्ट से राइट साइड में एक्टिवेट होता है। तो ये बताती है क्यू wave रिप्रेजेंट करती है जो इंटरवेंट्रिकल सेप्टम को। तो नॉर्मली क्या रहते हैं, जैसे अपन वी वन से वी सिक्स की बात करें तो जैसे ये वी वन की तरफ आ रहा है अपना ये इसका इंडिकेशन, यानी wave इधर की तरफ आ रही है तो इसमें तो कुछ पॉजिटिव आएगी यानी स्मॉल आर wave आ जाएगी, लेकिन वी फाइव सिक्स से ये दूर जा रही है तो इधर स्मॉल क्यू wave आती है। तो normally small septal Q wave आ जाती है फर्स्ट ए वी एल और वी फाइव सिक्स में, क्योंकि जो wave ऑफ डिपोलराइजेशन है उनसे अभी दूर जा रही है, ठीक है। तो ये तो नॉर्मल क्यू wave हो गई, लेकिन जब क्यू wave ये पैथोलॉजिकल क्यू wave का बोलेंगे, यदि क्यू wave यानी एक मिलीमीटर से वाइड हो, वन मिलीमीटर से वाइड हो और टू मिलीमीटर डीप हो, या फिर उसकी हाइट हो ग्रेटर देन पच्चीस percent of depth of Q R S complex, और यदि अपने को ये वी वन से वी थ्री में दिखाई दे रही है तो भी एबनॉर्मल बोलते हैं। नॉर्मली वी वन से वी थ्री में क्यू wave दिखती नहीं है, तो यदि चार पॉइंट अपने दिख रहे हैं ईसीजी में, इसका मतलब वो भी क्यू wave एबनॉर्मल है और वो बताती है ओल्ड एम आई हुआ हुआ होगा। क्यू wave के बाद में आता है क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स। तो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स बताता है वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन को, यानी वेंट्रिकल अपनी एक्टिवेट हो रही हैं, अब वो वर्क कर रही हैं। नॉर्मली इसका ड्यूरेशन अस्सी से हंड्रेड मिली सेकेंड रहता है। यदि इसका सौ से एक सौ बीस है मतलब स्लाइट अब प्रोलोंग होने लग गया, और यदि एक सौ बीस के ऊपर है तो मतलब ये तो एबनॉर्मल हो गया, यानी वाइड है। इसका मतलब ये रहता है कि जो इम्पल्स है ट्रेवल करने में उसको ज़्यादा टाइम लग रहा है वेंट्रिकल मायोकार्डियम को डीपोलराइज करने में, तो बंडल ब्रांच ब्लॉक कुछ हो सकता है। और यदि क्यू ए जो वोल्टेज है यदि less than five millimetre in limb lead में और less than ten millimetre in chest lead में, तो उसको अपन बोलते हैं low voltage, low voltage ECG बोल देते हैं, जैसे कि पेरिकार्डियल इफ्यूजन में या ओबेसिटी या एम्फाइसीमा में हो सकता है। तो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स के बाद में बात करते हैं अपन क्यू टी interval की। तो क्यू टी interval का मतलब हुआ कि from start of Q wave to end of T wave. जैसे नीचे अपन दे सकते हैं क्यू wave के यहाँ से स्टार्ट होने से एंड ऑफ टी wave तक ये है क्यू टी interval. तो ये रिप्रेजेंट करती है टोटल जो जो वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन और रिपोलराइजेशन में जो टोटल टाइम लगा उसको बताती है। और ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रहती है हार्ट रेट के। यदि अपने जैसे हार्ट रेट स्लो है तो ये ज़्यादा आएगी क्यू टी interval, और नॉर्मली ये साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ रहती है, यानी तीन सौ पचास से कम है तो ये फिर शॉर्ट क्यू टी interval हो जाता है, और चार सौ पचास के ऊपर जाने लगती है तो लॉन्ग क्यू टी interval हो जाता है। और एक अच्छा सा रूल ये है कि जैसे अपन आर आर interval को देखें तो आर आर interval को देखें, उसके यदि हाफ करें, उसको डिवाइड करें, तो यदि इसे हाफ से अंदर अंदर है ये क्यूटी interval तो उसको नॉर्मल मानते हैं, और आर आर interval के हाफ से यदि ये ज़्यादा निकल जाती है ये तो उसको प्रोलॉन्ग क्यूटी interval मानते हैं। क्यूटी interval के बाद में अपन बात करते हैं टी wave की। तो टी wave एक पॉजिटिव डिफ्लेक्शन रहता है क्यू आर एस के बाद में, और ये रिप्रेजेंट करता है वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन को, और ये यूजुअली अपराइट रहता है एक ए वी आर लीड और वी वन को छोड़ के, और इसका amplitude less than five millimetre रहेगा लिम्ब लीड में और ten millimetre in chest lead में, और less than one by eight of the ये आर wave की हाइट की टी wave रहता है। टी wave के बाद में कई बार जैसे अपन देखते हैं कि एक छोटे एक पॉजिटिव डिफ्लेक्शन और रहता है टी wave के बाद में, जिसको अपन बोलते हैं वी wave. तो कई बार वी wave भी दिख सकता है। तो वी wave जो रहता है वो भी लेस देन टू मिलीमीटर उसकी हाइट होती है, और ये इंडिकेट करता है repolarization of the Purkinje fibre, Purkinje fibre के रिपोलराइजेशन को बताता है। तो ये नॉर्मली ये दिखती नहीं है, लेकिन कुछ जैसे हाइपोकैलेमिया है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस है या एम आई में कई बार दिख जाती है। वी wave के बाद में आता है अपना जो एस टी segment. तो segment जैसे अपन ने बात करी दो wave wave के बीच का जो स्ट्रेट लाइन होती है उसको अपन segment बोलते हैं। तो एस टी segment ये between the end of S wave and the beginning of T wave के बीच का एस टी segment है। और जहाँ से एस टी segment स्टार्ट होता है यानी जहाँ एस wave ख़त्म होती है उस पॉइंट को अपन जे पॉइंट बोलते हैं, जे पॉइंट बोल देते हैं उसको। तो ये रिप्रेजेंट करती है कि जो टाइम लगता है वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन होने में और रिपोलराइजेशन के जो बीच में टाइम लगता है वो इंडिकेट करता है एस टी segment. और यदि एस टी segment कुछ एबनॉर्मलिटी आती है तो उसके मेन कारण रहते हैं मायोकार्डियल इस्कीमिया या इन्फार्क्शन। जैसे कि यदि S T elevation M I होगा तो जिसमें एस टी segment elevated हो जाएगा तो अपन इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये S T elevation M I है। या फिर जैसे non S T elevation M I रहता है जिसमें एस टी segment डिप्रेशन रहता है, तो डिप्रेशन में जैसे डाउन स्लोपिंग या हॉरिजॉन्टल डिप्रेशन है तो ये क्लियर कट इंडिकेशन है मायोकार्डियल इस्कीमिया का। और या फिर कई बार रेयर केस में अपस्लोपिंग भी हो जाता है, स्लो अपस्लोपिंग है वो भी इंडिकेट करता है इस्कीमिया को। इसके बाद में ये है कि जैसे अपना ईसीजी में जो एट्रियल डीपोलराइजेशन तो अपने को दिखता है, लेकिन रिपोलराइजेशन अपन ईसीजी में पता नहीं लगा सकते। क्यों कि जो एट्रियल रिपोलराइजेशन होता है वो ओवरलैप हो जाता है वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन में। तो एट्रिया छोटा रहता है और वेंट्रिकल बड़ी रहती हैं, तो वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन में वो मर्ज हो जाता है, तो वो अलग से ईसीजी में अपने को एट्रियल डीपोलराइजेशन नहीं दिखता है।
ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फाइनल स्लाइड है अपना ये, और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसमें कि नॉर्मल जो पेपर की स्पीड अपन 25 मिलीमीटर रखते हैं, कैलिब्रेशन होता है वो 10 मिलीमीटर का रहता है, यानी दो बड़े बॉक्स का रहेगा। इसी चीज़ ग्राफ में जो एक छोटा स्क्वायर वन एम एम का रहता है, बड़ा फाइव एम एम का रहता है। पी एट्रियल एक्टिवेशन को बताती है, P R interval conduction AV conduction को बताती है, क्यू आर ए ड्यूरेशन एक सौ दस एक सौ बीस मिली वेंट्रिकल डिपोलराइजेशन को बताती है, टी wave होती है जो अपने वेंट्रिकल डिपोलराइजेशन को बताती है, क्यू टी interval साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ रहता है। नॉर्मल जो क्यू आर एक्सिस होती है वो माइनस तीस से प्लस नाइन्टी रहता है, और टोटल अपने ईसीजी में टेन इलेक्ट्रोड रहते हैं और ट्वेल्व लीड का अपना ईसीजी होता है। तो ये बेसिक आइडिया था ईसीजी के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में अपन पढ़ेंगे कि ईसीजी कैसे पढ़ें, how to read ECG in very easy words. Thanks.